Welcome back to my channel happy students. आज के इस वीडियो में हम हड़प्पा से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के आंसर को जानेंगे। ये क्वेश्चन एक ही है, लेकिन इसे एग्जाम में क्या होता है अलग अलग तरीके से पूछा जाता है, जिससे बहुत सारे बच्चों में ये कन्फ्यूजन आ जाता है कि हम इसके आंसर को कैसे लिखें। तो उसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन है, वो है हड़प्पा के लोगों के सामाजिक जीवन की मुख्य विशेषता क्या थी। ठीक है, मुख्य विशेषता लिखने के लिए अथवा हड़प्पा समाज के बारे में कुछ पुरातत्वविदों की राय का वर्णन करें। इस तरह से एक क्वेश्चन पूछा जाता है जिसका आंसर आपको इस वीडियो में पता चलेगा, तो वीडियो का अंत तक जरूर देखिएगा। इसका उत्तर हम निम्नलिखित तरीके से दे सकते हैं। पुरातत्वविदों के अनुसार हड़प्पा समाज की निम्नलिखित विशेषताएं थी। पहला जो विशेषता था वो था आहार अभ्यास। हड़प्पावासी गेहूं, चावल, सब्जियां खाते थे और दूध पीते थे। ताजी मछली और अंडे उनके आहार का हिस्सा थे। पहला जो था उनका खाद्य अभ्यास, तो हड़प्पावासी जो थे वो लोग गेहूं, चावल, सब्जियां इत्यादि खाते थे और दूध पीते थे। ताजी मछली और अंडे उनके आहार का प्रमुख हिस्सा माना जाता है। दूसरा जो पॉइंट है वो है वस्त्र। हड़प्पा संस्कृति के लोग सूती और ऊनी दोनों प्रकार के वस्त्र पहनते थे। ठीक है, वो भी सूती और ऊनी दोनों प्रकार के वस्त्र पहनते थे। पुरुष धोती और शॉल पहनते थे। महिलाएं आमतौर पर फूलों के डिजाइन वाले रंगीन कपड़े पहनती थी। स्त्री और पुरुष दोनों का आभूषण पहनना पसंद था। उस समय क्या होता था, पुरुष धोती और शॉल पहनते थे और जो महिलाएं थी वो फूलों के डिजाइन वाले रंगीन कपड़े पहनती थी। स्त्री और पुरुष उस समय दोनों ही आभूषण पहनना पसंद करते थे। तीसरा जो पॉइंट है वो है मनोरंजन के साधन। लोग अपना मनोरंजन करने के लिए इंडोर गेम खेलना पसंद करते थे। इंडोर गेम यानी घर में बैठ के जो गेम हम खेल सकते हैं वैसे। बच्चों को विभिन्न प्रकार के खिलौने उपलब्ध कराए गए। बच्चों को उस समय उन्होंने क्या किया, बहुत सारे खिलौने उपलब्ध भी कराए थे, जिससे बच्चे घर में ही इंडोर गेम खेल लें और घर में ही सुरक्षित रहे। तो ये थी आपका हड़प्पा सभ्यता का जो मुख्य समाज का जो सामाजिक जीवन की मुख्य विशेषता है वो। ये क्वेश्चन आपका शॉर्ट क्वेश्चन में पूछा जाता है तीन मार्क्स के लिए, तो इसके लिए इतना ही आंसर आप लिखें तो ये पर्याप्त है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइए। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। साथ ही और भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।